हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। आज का जो वीडियो होगा, बहुत पूछा गया प्रश्न कमेंट में भी कि सर आप जो PRT की बात करते हैं, PRT, TGT और PGT टीचर होता है क्या, हम कंफ्यूज है सर। एक दो अभ्यर्थी का था बहुत दिनों से, तो हम सोचे इस पर बता दें, ठीक है। बस पाँच से छः मिनट का वीडियो होगा, देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा। फिलहाल ये ऑल ओवर इंडिया के लिए होगा, लेकिन कुछ चूंकि हम बिहार से हैं तो बिहार के अभ्यर्थी को इसमें ज़्यादा हम जानकारी दे देंगे, ठीक है। चलिए, PRT, TGT और PGT में क्या अंतर है, ध्यान से देखिएगा। PRT, TGT और PGT Kya hai, ये है क्या, ये क्या है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये। दूसरा, नौवीं और दसवीं के टीचर आप कैसे बनेंगे, खासकर बिहार के लिए हम बात कर रहे हैं, बिहार में नौवीं और दसवीं का टीचर कैसे बनेंगे। चलिए चलते हैं अगले मुद्दा पे। यहां देखिए PRT, ये PRT हुआ, ठीक है। PRT टीचर क्या होता है, इसको PRT का मतलब हुआ प्राइमरी टीचर। कौन टीचर हुआ? प्राइमरी टीचर। ध्यान से देखिएगा, अगर जिनको भी प्राइमरी टीचर बनना है, प्राइमरी, PRT का मतलब प्राइमरी टीचर। जब आप प्राइमरी टीचर यानी कि एक से लेके पांचवी, एक से लेके पांचवी तक के शिक्षक बनेंगे। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन जानिए, इसके लिए क्वालिफिकेशन है आपका इंटर होना चाहिए, इंटरमीडिएट, आपका साइंस से हो, आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो, और साथ में, साथ में अभी तक आप डीएलएड पास हो। ध्यान से देखिए, डीएलएड जैसे यूपी में इसी को कहा जाता है बीटीसी, जो इंटर के बाद होता है, डीएलएड किए हो, या कुछ अभ्यर्थी ग्रेजुएशन के बाद बीएड कर लेते हैं, तो बीएड वाले भी अभी तक, अभी तक कहाँ एलिजिबल है, वन टू फाइव में एलिजिबल है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश आने तक, चूंकि इस पे आदेश आने वाला है, तो अभी तक का बाद में वीडियो होगा, या जो बीएड किए हुए हैं अभी तक, हम बार बार बोल रहे हैं, ध्यान सुनिएगा। तो जो भी प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं, खासकर बिहार में, हम बिहार के लिए बोल रहे हैं, PRT का मतलब होता है प्राइमरी टीचर, वन टू फाइव में शिक्षक बनेंगे आप। इसकी जो क्वालिफिकेशन है, इंटर के आधार पर डीएलएड कीजिए, ठीक है, और या कोई ग्रेजुएशन के आधार पर बीएड किए हैं वो भी वन टू फाइव में एलिजिबल है। और साथ में, साथ में आपका क्या चाहिए, साथ में आपका, साथ में आपका सीटेट, सीटीईटी पेपर वन, ये पेपर वन क्लियर चाहिए, पेपर वन, सीटीईटी पेपर वन, या जैसे बिहार में बीटेट होता है या कोई भी टेट एग्जाम हो, जिस राज्य में आप हैं उस राज्य का टेट पेपर वन पास होना चाहिए। समझ गए ना कि नहीं समझे? PRT का मतलब होता है प्राइमरी टीचर बनेंगे किस क्लास के लिए, एक से पांचवी में। अगर इंटर के आधार पर आपने डीएलएड किया है, या यूपी में डीएलएड का दूसरा नाम बीटीसी है, इसी का दूसरा नाम जेबीटी है, लेकिन बिहार के लिए डीएलएड या कोई बीएड किए हुए उसके आधार पर भी वन टू फाइव टीचर बन सकते हैं। लेकिन इसके साथ में सीटीईटी का, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का पेपर वन पास होना चाहिए, या या आप जिस भी राज्य में है वहां का TET exam, teacher eligibility test paper one pass होना चाहिए। ये आपका PRT टीचर हुआ। क्या हुआ? PRT टीचर हुआ। ध्यान से नोट कीजिए। अब चलते हैं TGT टीचर। क्या चलते हैं? TGT. ध्यान दीजिए, TGT इसको क्या बोलते हैं भाई? इसको बोलते हैं ट्रेंड टीचर। ट्रेंड टीचर बोलते हैं। नाम से ही पता लगता है आपको, ट्रेंड यानी ग्रेजुएशन वाले हो गए। ये जो शिक्षक बनेंगे, फिर हम बोल रहे हैं, वैसे सभी आप बहुत सारे यूट्यूब वीडियो पे देखते होंगे, छठी से आठवीं तक के शिक्षक बनेंगे, छठी से आठवीं तक के शिक्षक TGT में बनेंगे। लेकिन हम इसको लेके चलते हैं छठी से आठवीं, और साथ में साथ में हम यहां लिख दिए हैं, हम बिहार के लिए बात कर रहे हैं, नौवीं से नौवीं से दसवीं तक के शिक्षक बनेंगे। ये ध्यान दीजिए, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर इसका फुल फॉर्म हुआ, ट्रेंड टीचर कहलाएंगे। इसमें आप ही जान लीजिए छठी से आठवीं के भी शिक्षक बनेंगे और नौवीं से दसवीं तक का शिक्षक बनेंगे। अब क्राइटेरिया देख लीजिए आप क्या बोलने वाले हैं, ध्यान से देखिए मेरे दोस्त। इसमें जो क्वालिफिकेशन चाहिए, क्वालिफिकेशन लिख दिए, देखिए ट्रेंड क्वालिफिकेशन क्या चाहिए ये देखिए पहले, ठीक है। ये देखिए छठी से आठवीं, छठी से आठवीं में अगर शिक्षक बनेंगे तो आपको ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन चाहिए, किसी भी विषय से आप क्यों नहीं किए हो। इसमें डीएलएड वाले बिल्कुल नहीं है, है, है सॉरी, जो ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड किए होंगे वो छठी से आठवीं में शिक्षक बन सकते हैं। यहां ध्यान दीजिए, इसको पहले नोट कीजिए, आप नोट किए, इसको हम अगले स्लाइड में लेते हैं। TGT में आप दो टीचर बनेंगे, बिहार के लिए हम बता रहे हैं, एक हो गया, अब ऐसे समझिए छठी से आठवीं में, और दूसरा हो गया नौवीं से दसवीं में। अब आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसके लिए आपको छठी से आठवीं में बनने के लिए ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएशन प्लस किसी भी विषय में सीटीईटी, सीटीईटी का पेपर होता है, वो भी paper two, paper two pass होना मांगता है, पेपर टू पास होना मांगता है। सिक्स टू एट में शिक्षक। TGT के दो बेटे हो गए, बाप ये दो बेटा, हम बिहार के लिए बात कर रहे हैं क्योंकि इसमें भी वही बात है। अब कुछ अभ्यर्थी बोलेंगे, हाँ सॉरी एक चीज छूट गया आपका, ग्रेजुएशन हो गया किसी भी विषय से, साथ में आपका बीएड हो, आप ग्रेजुएशन के आधार पर कोई अगर डीएलएड किए हुए हैं, डीएलएड किए हुए हैं, उनको भी मान्यता दिया गया है। भविष्य में क्या होगा वो नहीं। और प्लस प्लस सीटेट का पेपर पास हो, सीटेट पेपर टू, ध्यान रखिएगा पेपर टू, या जैसे बिहार में अगर सिक्स टू एट में एग्जाम होगा तो टेट, टेट एग्जाम, टेट का पेपर टू होना चाहिए। बात समझ में आया या नहीं समझ में आया? TGT के दो भाग, सिक्स टू एट का शिक्षक कैसे बनेंगे? ग्रेजुएशन आपका कंपलसरी होना चाहिए, साथ में बीएड या ग्रेजुएशन के आधार पर डीएलएड भी है तो भी चलेगा, और उसके साथ में सीटेट का पेपर टू या बिहार राज्य का जो बीटेट होता है उसका पेपर टू यानी टेट एग्जाम का पेपर टू पास होना मांगता है तो इसका बनेंगे। इसी का दूसरा भाग नौवीं से दसवीं है, इसमें भी क्या चाहिए आपको? Qualification same, graduation G four graduation plus graduation में कुछ भी B A, B com, B S C, B tech, B C A कुछ भी, साथ में आपका बीएड चाहिए। अब देखिए यहां, यहां ध्यान से देखिए, इसमें डीएलएड वाला नहीं चलेगा, याद रखिएगा। नौवीं से दसवीं तक का शिक्षक बनने के लिए डीएलएड वाला बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। Graduation plus BEd plus plus जैसे बिहार राज्य में है तो बिहार राज्य का S T E T, S T E T paper one qualify चाहिए। समझ में आया या नहीं आया ये बताइए पहले, समझ में आया या नहीं आया? इतना आसानी से कोई नहीं बताएगा, ये ध्यान दीजिए। बहुत आप लोग का बढ़िया प्रश्न था, इसी पर हम वीडियो बना दिए। TGT के दो भाग, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स को बोलते हैं, छठी से आठवीं में शिक्षक कैसे बनेंगे, नौवीं से दसवीं में। तो छठी से आठवीं में आपको ग्रेजुएशन के साथ में बीएड चाहिए या डीएलएड भी कंप्लीट है, और उसके साथ में सीटेट का पेपर टू या बिहार राज्य का टेट एग्जाम बीटेट जिसको बोलते हैं पेपर टू पास है तो बनेंगे। लेकिन नौवीं से दसवीं में एक चीज का अंतर हो गया, ग्रेजुएशन तो चाहिए ही, बीएड चाहिए, डीएलएड वाले बिल्कुल एलिजिबल नहीं है नौवीं से दसवीं में, याद रखिएगा। इसमें आप नोट लिख लीजिए, नोट में, नोट में लिख लीजिए, नौवीं से दसवीं में डीएलएड वाले वैलिड नहीं है, डीएलएड वाले वैलिड नहीं है, वैलिड नहीं है। ठीक है, कंप्लीट हो गया। Graduation plus BEd plus STET paper one pass हो जाएंगे तो आप TGT यानी ट्रेंड टीचर बन सकते हैं बिहार में। समझ में आ गया? स्क्रीनशॉट लीजिए। अब चलते हैं PGT, ये क्या है? देखिए कुछ राज्यों में हम फिर बोल रहे हैं PGT के अंदर में ही नौवीं से लेके बारहवीं तक को रखा गया है, नौवीं से लेके बारहवीं तक का शिक्षक बनना रखा हुआ है, ठीक है, लेकिन हम बिहार की बात कर रहे हैं। अब PGT में देखिए, जिसको बोलते हैं post graduate, post graduate teacher, क्या बोलते हैं? Post graduate teacher. ये बहुत अच्छा वीडियो लगा होगा, मुझे उम्मीद है।
अब ये ये कैसे बनेंगे भाई, तो इसका क्वालिफिकेशन जान लीजिए आप थोड़ा। अब अलग अलग क्वालिफिकेशन है, केवीएस में अगर बनेंगे या डी ट्रिपल एस में, डी ट्रिपल एस बी में, ए डब्ल्यू एस में, आर्मी में, तो उसका अलग हम बिहार के लिए बता रहे हैं, बिहार में शिक्षक जो बनते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट में क्या होता है, पीजीटी टीचर क्या होते हैं। पीजीटी टीचर का मतलब हुआ ग्यारहवीं से लेके बारहवीं तक का शिक्षक जो बनेंगे, जिसको बोलते हैं उच्च माध्यमिक विद्यालय में जो शिक्षक बनेंगे, जिसको पीजीटी बोलते हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपका चाहिए, आपका पीजी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन। पीजी आपका किसी विषय में हो, एमकॉम हो, एमटेक हो, एमएससी हो, और साथ में आपका बीएड हो, और उसके बाद एसटीईटी, जैसे बिहार की बात कर रहे हैं तो बिहार का एसटीईटी पेपर टू क्वालिफाई हो, तो ही अभ्यर्थी पीजीटी टीचर बन पाएंगे, यानी ग्यारहवीं से लेकर बारहवीं तक का शिक्षक बन पाएंगे। समझ में आया? स्क्रीनशॉट लीजिए। इसमें पीजी चाहिए, पीजी प्लस बीएड, ऐसा नहीं है कि ग्रेजुएशन प्लस बीएड, नहीं, ग्रेजुएशन प्लस बीएड है तो आप नौवीं से लेकर दसवीं में शिक्षक बनेंगे। देखिए मैंने क्या लिखा था, PRT, TGT और pgt Kya Hai, समझ में आ गया होगा। नौवीं से नौवीं और दसवीं के शिक्षक कैसे बने, खासकर मैं बोल दूं बिहार के लिए मैंने बात किया है, बिहार में, बिहार में कैसे बने उसके लिए मैंने बताने का प्रयास किया है। और मुझे पूर्ण विश्वास है वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के बीच बिल्कुल शेयर करना नहीं भूलिए, जिससे सभी को फायदा हो जाए। ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही। और किसी भी प्रकार का सवाल हो, कमेंट हो, कमेंट लिखिएगा, थोड़ा रिसर्च करते हैं उसके बाद ही हम वीडियो लाते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।